गो तसकरी के नाम पर हो रही हत्याओं और सरकार पर लग रहे आरोपो का सीम योगी अदित्यनाद ने कड़ा जवाब दे दिया है काकोरी कांड के शहीद ठाकुर रोशन सिंग के पैतरक गाउ नवादा दरोवस्त में उन्होंने हालात के लिए सपा को जिम्मेदा ठेराया है उन्होंने कहा कि सपा सी जुड़े लोग दूद निकाल कर खेतों में पशुओ को खुला छोड़ देते हैं इससे फसलों को तो नुकसान होता ही है गो तसक्रों को भी उनका सनरक्षन प्राप्थ होने के चलते आए दिन घटनाय होती रहती है इसे सपा का शड़ियंतर बताते हुए कहा कि वह चाहे कितने ही प्रियास कर ले कुछ होने वाला नहीं है हम गायों को ना सिर्व सरनक्षन देंगे बलकि उनकी सुरक्षा भी सुनिश्चित करेंगे बरेली के गाउ में जनसभा के दोरान सीम ने कहा कि परदेश में अब कांजी हाउस नहीं बलकि गो सरनक्षन केंदर बनेंगे ताकि कोई भी गोवंज किसी की फसल नश्र ना करे साथ ही उनकी हत्या भी ना हो साथ ही सीम योगी ने परदेश में सवा लाग से ज़्यादा नोकरिया देने का भी अलान किया है 79,000 से ज़्यादा शिक्षक और 50,000 सिपाही भरती होंगे जिसकी परकिरिया चल रही है सीम योगी ने कहा कि युवा पूरे मनयोग से तयारी करें उन्होंने वादा किया है कि परिक्षाएं पूरी पार्ट दर्शिता के साथ कराई जाएंगी और अगर कोई गड़बड़ी करने की कोशिश करेगा तो उसे ना सिर्फ जेल भेजा जाएगा बलकि उसकी समपत्ती भी जब्त कर ली जाएगी ये खबर आपको कैसी लगी आप भी इस खबर पर अपनी राय दीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल हेडलाइनस यूपी को भी सब्सक्राइब कीजिए